आज हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कि मैंने अपने गार्डन में जो है सब्ज़ियाँ लगाई हैं, उनका अपडेट देने वाली हूँ, कैसे हैं और क्या चल रहे हैं और क्या क्या जो है मैंने लगाए हैं। तो देखिए, सबसे पहले नंबर की बात करें तो ये देखिए, मैंने इस तसले में लगा रखे हैं मेथी और इनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से जो है चल रही है, सारे के सारे जो है मेथी जर्मिनेट हो गए हैं। अब ये थोड़े बड़े हो जाएँगे तो हम इनको निकाल के जो है साग बना सकते हैं। मेथी एक ऐसा जो है लीफी वेजिटेबल है जो बहुत जल्दी जो है ग्रोथ करता है। और यहाँ पे देखिए छोटे से कंटेनर में ये जो है नर्सरी पॉट है, इसमें भी जो है मैंने लगा रखे हैं, इनकी भी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से जो है चल रही है। और ये दूसरा जो पौधा है ये है बकला फली का, देखिए इनकी भी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से चल रही है और इनको मैंने जो है जुगाड़ू जो है ग्रो बैग में लगा रखे हैं। ये वही बैग है जिसमें क्या है कंपोस्ट जो है मिलते हैं, तो कंपोस्ट वाले जो वर्मी कंपोस्ट जो मिलते हैं वो बैग फेंकने की बजाय क्या है मैं यहाँ पे यूज़ करके इसमें जो है मैंने बकला फली को लगा दिए हैं और इनकी भी ग्रोथ काफ़ी अच्छे से जो है चल रही है। थोड़े थोड़े बड़े हो जाएँगे तो क्या है इनमें बीन्स लगनी शुरू हो जाएगी। बकला फली शायद अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपने देखा होगा लास्ट ईयर भी जो है मैंने इनको ग्रो किया था। और इसमें भी देखिए यहाँ पे स्पेस था तो यहाँ पे भी जो है मैंने इनको ग्रो कर दिए। और ये जो कंटेनर है मेरा गमला है, इसमें मैंने गार्लिक लगा रखा हुआ है। देखिए गार्लिक के साथ साथ मैंने जो है बकला फली भी जो थोड़ी थोड़ी डिस्टेंस पे जो है लगा रखा है। तो ये देखिए इसमें गार्लिक भी लगा रखा है। तीसरा जो मेरा वेजी है ये गार्लिक है। और अगले बात करें पौधे की तो ये है टमाटो की पौधे। इसमें थोड़ी सी जो है प्रॉब्लम आ गई है, इसमें जो लीफ कर्ल है इसकी समस्या आ गई है, लेकिन इसमें मैंने ट्रीटमेंट किया है, अभी तक ये जो है इससे निजात नहीं दिला पाई हूँ पौधे को। और इसमें टमाटो जो है लगने शुरू हो गए हैं, देखिए थोड़े थोड़े बड़े हो रहे हैं। तो इनको सपोर्ट जरूर देखिए, मैंने सपोर्ट दिया फिर भी मुझे लग रहा है यहाँ पे जो है नॉट एक और करना पड़ेगा। तो ये जो ग्रो बैग है मेरा हल्दी का है, हल्दी के ग्रो बैग में ही क्या है मैंने टमाटो जो है लगा दिए हैं। और इस कंटेनर में क्या है मैंने प्याज के जो बीज मैंने ग्रो किए थे वो देखिए कहीं कहीं जो है मैंने यहाँ पे लगा दिए ये भी काफ़ी अच्छे तरीके से स्टेबल हो गए हैं, ये लग गए हैं देखिए। तो प्याज आप इस तरीके से भी लगा सकते हो। और इसमें देखिए अरबी भी लगे हुए हैं, हल्दी भी लगे हुए हैं। और साथ में साथ क्या है ये जो कंटेनर है चिल्ली का है, और चिल्ली काफ़ी अच्छे से जो है ग्रोथ चल रही है। देखिए काफ़ी अच्छे से जो इसमें लगी हुई है चिल्ली। ये जो चिल्ली की बात करें तो ये जो समर की वैरायटी है, देखिए विंटर में जो है इस कुछ इस तरीके से ये हो गई है। तो अभी ये देखिए हार्वेस्ट के लिए बिल्कुल रेडी है। और यहाँ पे भी देखिए कितनी अच्छे तरीके से चल रही है। तो हमने पौधों को कुछ करना नहीं है, बस इनको इनके हाल पे छोड़ देना है। और जैसे समर आएगा तो ये और अच्छे तरीके से जो है, यानी कि दो महीने ये जो है रेस्ट में जाएँगी। चिलियाँ तो लगेंगी लेकिन क्या साइज़ में छोटे होंगे। देखिए कुछ इस तरीके से छोटे, पहले कितने लंबे लंबे जो इसमें चिलियाँ लगती थी, लेकिन अभी क्या है बिल्कुल छोटे छोटे से जो है लग रही हैं। तो देखा जाए तो इसमें फ्रूटिंग जो है मिल रही है अभी भी। देखिए चिली चिली ही आपको दिखाई दे रही है, काफ़ी ज़्यादा मिर्चें लगी हुई हैं।
अगले बात करें वेजिटेबल मेरे गार्डन में जो है वो है कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर जो है मैंने फ़र्स्ट टाइम जो है अपने गार्डन में लगाए हुए हैं। और ये देखिए, ये जो सिंगल पौधा है, ये टूटे हुए जो है गमले हैं, दो गमले को मैंने ज्वाइन करके जो है इसमें लगा रखे हुए हैं। देखिए, बिल्कुल जुगाड़ का तरीका है। और इधर भी जो है लगे हुए, बस इसमें है कि पॉपअप जो है हो गया है गोभी, देखिए। और इनका फोलीज देखिए, फोलीज कितना जो है ये बड़ा है और ये बेकार के जो है पॉली बैग में लगा हुआ है। ये देखिए, ये दूध के जो पैकेट आते हैं उसमें लगे हुए हैं, यानी कि जुगाड़ू ये भी है। तो इसमें देखिए सब्जियाँ कितने अच्छे तरीके से जो है चल रही हैं, ग्रो कर रही हैं। और बाकी जो ग्रो बैग है उनमें मैंने दो दो जो है गोभी लगा रखे हैं। अब इनको हार्वेस्ट करना है और इसमें भी देखिए गार्लिक जो है मैंने लगा रखे हैं। ये देखिए जो पत्तियाँ पीली हो गई हैं उनको रिमूव कर देते हैं। इसमें भी देखिए, अब यहाँ पे देखिए इस गोभी ये ख़राब होने के कगार पे, यानी ये ख़राब हो गई हैं आधी की आधी। वैसे देखिए मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस फिर भी जो है रिजल्ट मुझे काफ़ी अच्छा मिला। अब इस ख़राब होने का रीज़न मैं बताती हूँ क्यों ये ख़राब हुआ है। देखिए इसके ऊपर क्या है, ये वायर, ये वायर है और इसमें डलते हैं कपड़े, तो कपड़े के टच में आके ये जो है गोभी का ये हाल हुआ है। तो इस बात का जो है ज़रूर ध्यान देना है। और इसमें जो है अगले बात करें पौधे की तो सोया, मेरे गार्डन में देखिए सोया कितने अच्छे तरीके से जो है चल रहा है, काफ़ी जो है अच्छे तरीके से उग रहे हैं। थोड़े से बड़े हो जाए तो मैं इनको हार्वेस्ट कर लूँगी, जड़ के साथ हार्वेस्ट करूँगी, क्योंकि जो ये कंटेनर यानी जो पॉट रखा है ये मैंने पिटूनिया के लिए रखा हुआ है। और पिटूनिया ग्रोथ देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से जो है चल रही हैं। पौधे की बात करें तो देखिए ये है गाजर का, काफ़ी अच्छे से देखिए ग्रोथ हो गई है। अब इसमें गाजर की बात करें तो देखिए गाजर भी काफ़ी अच्छे से जो है ये काफ़ी ज़्यादा फैल गए हैं। अब मैं सोच रही हूँ कि हार्वेस्ट कब करूँ, इसमें से जो है एक दो मैंने हार्वेस्ट भी कर रखे हैं, ये देखिए। लेकिन मुझे रिजल्ट क्या मिला कि ऊपर तो मोटे मोटे थे लेकिन नीचे जो है पतले पतले ही थे। तो इसे अभी जो है मैं और टाइम दूंगी, इनको छोड़ दूंगी। और यहाँ पे देखिए गाजर मैंने दोबारा से जो है लगा रखे हैं इस ग्रो बैग में, तो इसमें भी काफ़ी अच्छे से जो है ये उग गए हैं सारे के सारे। और इसमें बकला फली भी जो है दो उगे हुए हैं, बीज गिर गए होंगे तो ये उग गए हैं। और इसमें मैंने लगाए हैं मूली, मूली के सारे बीज जो है काफ़ी अच्छे तरीके से जो है ग्रो कर गए हैं। देखिए सारे के सारे बीज जो है उग गए हैं। लेकिन इस टाइम पे पानी देते समय हमने सावधानी बरतना है। देखिए पानी देते समय क्या है, ये लेट गया लेकिन खड़ा नहीं हो पाया, तो ये प्रॉब्लम आती है। पानी बिल्कुल हल्के हाथ से देना है। और इधर भी गाजर ही लगा हुआ है, तो गाजर भी धीरे धीरे जो है स्प्राउट तो हो गए हैं, धीरे धीरे जो है बाहर आएंगे। और अगले पौधे की बात करें तो ये है राजमा। देखिए राजमा का अपडेट मैं देती रहती हूँ डेली इंस्टा पे। अब देखिए इसमें कितनी अच्छे तरीके से जो है फलियाँ बन गई है, बहुत सारी फलियाँ बन गई हैं। देखिए अब इसका हम कच्चे में इस्तेमाल कर सकते हैं कि नहीं कुकिंग में, ये मुझे अभी पता नहीं है, लेकिन मैं वेट करूँगी।
या फिर कच्चे में ही इनको हार्वेस्ट करके सब्ज़ी सब्ज़ी बना के देखेंगे क्या रिज़ल्ट मिलता है। वैसे लास्ट ईयर मैंने सिर्फ़ एक ही प्लांट ग्रो किए थे, लेकिन इस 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 साल क्या है मैंने एक ही जो है कंटेनर में मैंने बहुत सारे जो है पौधे लगा दिए हैं राजमा के। और कुछ गोभी के पौधे जो है इधर भी हैं, देखिए ये पता नहीं क्या हो रहा है, ये मुझे आइडिया नहीं है, ये देखिए पर्पल पर्पल सा जो है कुछ हो रहा है, ये क्यों हो रहा है मुझे भी आइडिया नहीं है, क्योंकि मैं जो गोभी है फ़र्स्ट टाइम ग्रो कर रही हूँ अपने गार्डन में। जैसे जैसे एक्सपीरियंस होगा वैसे वैसे मैं भी सीख जाऊँगी। अगर किसी को पता हो तो ज़रूर बताए इसका क्या उपाय है। और ये लंबा सा पॉट है, इसमें जो है मैंने चार पांच गोभियाँ जो है लगा दी हैं। अब आगे चलते हैं, यहाँ पे देखिए इसमें भी मैंने गोभी लगा रखे हैं, शायद वो ज़्यादा पानी की वजह से ये कुछ इस तरीके से हो रहा है। और ये करेला की जो है बेल है, देखिए कितनी बड़ी हो गई है और अपने आप जो है ये चढ़ रही है ऊपर, इनको चढ़ा देंगे हम। और इस गट्टे में लगे हैं देखिए कोरिएंडर, अब ये फ्लावरिंग पे आ गए हैं, लेकिन उससे पहले मुझे इनको हार्वेस्ट करना है। डेली सोचती कि हार्वेस्ट कर लूँ, लेकिन टाइम नहीं दे पाती हूँ। अब मैं इनको कल जो है फाइनली जो है हार्वेस्ट कर लूँगी। तो ये कुछ सब्जियाँ हैं मेरे गार्डन में जो मैंने जो है लगा रखे हैं। तो ये थोड़ी सी छोटी सी अपडेट मैंने आपको दिया। I hope मेरे वीडियो आपको यूज़फुल लगे। Thank you, thank you for watching, bye bye, take care.